बिस्मिल्लाहिरुर्प्मालरहीम, स्सलाम अलेकम स्टूडेंस, हम सीख रहे हैं Classics Mathematics, इसके Chapter No.3 हम सीख रहे हैं, आज कि इस वेडियू में हम Exercise No.3.4 को सीखेंगे, तो वेडियू से रहने से पहले आप से एक रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सबस्क्राइब कीजिए और अ आपी वेडियूस आपको Link Description में मिच जाएंगे, आप वहां के लिक करके वह भी देख सकते हैं, तो शुरू करते हैं, सबसे पहले समझते हैं, परसंटेज का मतलब क्या होते हैं, तो परसंटेज का मतलब होते हैं Out of 100, ठीक, मतलब क्या हुआ कि हिंड्रिट में से अगर हैं कि यह क्या है, Out of 100 है, ठीक, तो इसके लिए हम परसंटेज में शो करते हैं, तो परसंटेज के लिए जो सेंबल यूज करते हैं, वो आपने क्या करना है, यह लाइन जा करके दो सरकल बना देना है, तो यह बन जाएगा आपका परसंटेज, तो जब भी कोई हिंड्रिट में से कोई नमबर आ जाए ना, तो उसे कहा जाता है परसंटेज, समझ गए, तो अगर हम यहाँ पर देखेंगे, तो परसंटेज और फ्रेक्शन दिया हुआ है, तो फ्रेक्शन में भी आप लिख सकते हैं, अगर आप हिंड्रिट को फ्रेक्शन में लिखना चाहते हो, तो फ्रेक्शन में हम लिख सकते हैं, फ्रेक्शन में लिख सकते हैं, फ्रेक्शन में लिख सकते हैं, तो अगर आप हिंड्रिट को परसंटेज होंगे, तो यह दोनों आपने याद रखना है, तो यहाँ पर नाइन परसंटेज में इसका मतलब क्या है, अगर परसंटेज में हो तो इसका मतलब होते हैं out of hundred यानि hundred में से nine थे तो यहां पे nine क्या है? हंजरेट में से nine को शो करते है nine percent तो आपने यहां पे लिखना है nine out of hundred इसी तरह nine out of hundred के लिए हमने अभी सिखा कि नीचे hundred लिखेंगे उपर nine तो nine out of hundred करके fraction में आप लिख सकते हैं इसी तरह 21 percent है इसका मतलब क्या है? हंजरेट में से 21 है तो 21 out of hundred है यह 21 percent तो इसका fraction क्या होगे? तो 21 out of hundred के लिए नीचे आप hundred लिखेंगे और उपर लिखेंगे 21 तो यह आजाएगा आपका fraction में यानि divide में इसी तरह 31 out of hundred के लिए आप क्या लिख सकते हैं? नीचे hundred लिखेंगे उपर 31 लिखेंगे अगर out of thousand होना तो नीचे thousand आएंगे अगर one lakh हो तो नीचे one lakh आएंगे तो उपर जो भी यह है out of से पहले वो उपर आएंगे तो यह percentage में किस तरह आप लिखेंगे? तो hundred हो तो आप इसे percentage में लिख सकते हैं अगर hundred नहीं होना तो क्या करना है आपने नीचे पहले hundred कर देना है जैसे कि अगर मैं यहाँ पे 400 divided by one thousand लिखो तो percentage में यह 400 परसंट नहीं आएंगे बलकि क्या आएंगे? इसको नीचे hundred करना होगा हमें तो यहाँ से एक cancel करेंगे तो बाके hundred आ चुके हैं यहाँ नीचे अब जाके यह उपर वाला क्या होंगे? परसंटेज होंगे तो यह गलत होंगे यह वाला सही होंगे 14 परसंट तो यकिनन इन चीजों को आपने याद रखना है यहाँ पे means 31 out of hundred है तो यहाँ पे क्या होंगे 31 परसंट आप लिख सकते हैं ठेक hundred है इसलिए और 31 divided by hundred लिखेंगे इसके लिए और यहाँ पे क्या है 73 औ नहीं होंगे नीचे hundred होना चाहिए तो यह आएंगे 73 परसंट और यह क्या है 73 out of hundred है और इसी तरह 47 परसंट का मतलब क्या होते हैं 47 out of hundred तो hundred में से 47 होंगे 47 परसंट और इसके लिए आप fraction में लिख सकते हैं 47 और hundred समझ गए अगला देखते हैं question number two तो question number two है copy and complete the table after studying the figure तो यहां पर एक figure दिया हुआ है एक माफसर दिया हुआ है जो कि आपको नजर आ रहे हैं यहां black है इन बोक्स में यहां पर पलस की तरह नजर आ रहे हैं तो इसका मतलब जितने भी box है ना इन में blue है और बाकी यहां पर white है तो आप देख सकते हैं कि इ copy and complete the table after studying the figure तो आप जब आप इसको study करेंगे तो black हो गए यह blue हो गए और यह white हो गए इसके बात यहां पर जो box की तेदाथ है वो है हें hundred तो यह चीज़ आपने जहन में रखना है इसके बात आपने क्या करना है यहां जो सवाल क्यों है उसका answer देना है तो number of black square तो इसमें black कितना है एक डौतीन चार यहां भी चार यहां भी चार यहां भी चार तो sixteen इसमें black box है तो इसके लिए आप पूरे हंड़े में से sixteen को अगर आपने लिखना होना तो इसके लिए आप क्या रिखेंगे sixteen hour hundred लिखेंगे जो कि black को show करेंगे निए तो sixteen hour hundred के लिए percentage में अगर ठेक इसके बाद बाकी दो आपने खुत करना है नंबर आप बिलू सिक्षड तो अगर आप बिलू सिक्ष इसमें ताउन करेंगे तो 36 है ना 36 तो इसका मतलब यहाँ पर जो बिलू सिक्षड है वो है 36 अब इसको अगर आपने ड्वाइड में लिखना हो तो इस पूरे मेंसे 36 को आपने अगर बतानी हो कि इसमें कितना बिलू है तो इसके लिए आप रिखेंगे 36 आवर हेंडरेट और इसका परसंटेज कितना बनेगा तो जब नीचे हेंडरेट हो तो उपर वाला है 36 परसंट ही होंगे यही है ना इसी तरह वाइट सुकेर अगर फोटी एड और हेंडरेट लिखेंगे इसके बाद यहां पर फोटी एड परसंट होंगे ठेक तो इस तरह आप देख सकते हैं यह 40 पजाश साथ 70 80 90 92 100 मतलब यहां पर आप यहांडरेट आना चाहिए वह आ चुके हैं ठेक इसी तरह बी है नंबर आप वाइड सुकेर 16 है इ दर लिखते हैं तो यहां बिलयू सुकेष कितने हैं सि में है तो कि हैं California 64 इसके बाद यह दोनों आप ड़ी सेके हैने 64 90 पर परसंडे इसके ऑदने कितना है तो आपके पास चारपैशंचbers है तो यहां पे लिखेंगे बीस बीस बार हंड़ेश्ट, ठीक इसके बाद यहापे 20% भी लिखेंगे तो इसको अकार्ट के ना आप वन आवर 5 भी लिख सकते हैं इसी तरह वाइड पलस बिलू वाइड और पलस बिलू दोनों को मिला के कितना स्केर से वो आपने यहापे लिखना है तो हमने देखा वाइड कितना है 16 है बिलू 64 है तो 77 80 मलब 80 आपके पास दोनों को मिला के वाइड और बिलू है तो आपने यहापे लिखना है एक्टी आवर हेंड्रेट इसके बात 80% यह तो आप समझ चुके हैं बिलेक पलस बिलू बिलेक और बिलू कितना है तो 57 77 84 84 है तो इसका मतलब 84 होंगे इसमें और 84% होंगे इसी तरह बिलेक पलस व 36 और 100 और 36% समझ गए अगला देखते हैं क्वेशन नमबर 3 है ड्रा एलार्ज सुकेर डिवाइड इंटो हेंड्रेट इक्वल सेमाल स्कुर्स तो यहाँ पे आप पहले ड्रा करेंगे एक लार्ज सुकेर तो ड्रा करते हैं फिर देखते हैं बाकर सवाल को तो क्या करना है आ एक रूलर की मजद से अच्छी तरह खुबसूरत करके बना देना है मैंने फ्रेहन बनाया है ठीक तो यहाँ पे ज्रा एलार्ज सुकेर तो एक सुकेर हमने बनाया उसको हमने क्या किया दिवाइड इंट इंटो हंड्रेट एक्वल स्माल सुकेर तो चोटे चोटे बिलेक अब आपने क्या करना है फिफ्टीन परसन को आपने क्या करना है यहां पर बिलेक कलर कर देना है तो आप जहां से भी चाहो कर सकते हैं तो यहां से ना हम क्या करेंगे एक दो तीन चार पांच छे सथ आत नो दस इस तरह से भी कर सकते हैं पांच यहां से यहां से भी कीजिएगा वो आपकी मर्त जहां से आपको अच्छा लगे वह हों से आपने जो कि पिंचल की मदद थे आप रोह रांगजात का इस्तिमार करके कलर का यूज़ करके आप इसको क्या करेंगे बिले कर देंगे अच्छी तरह बिल्कुल इसको फिल कर देना है ठीक यह से ही नहीं रखना तो यकिन आप कर सकते हो इसके बात अगला है कलर दा रिमेनी इसको आपने क्या करना है बिलू कलर कर देना है अच्छी तरह समझ गए तो यह होते हैं बाके रिमेनी वाला इसके बात इसको अच्छी तरह से कीजिएगा कर सकते हो आप इसके बात है वर्ट परसंटेज आप दा लार्ज सुकेर इस बिलू तो इसमें से जो बिलू एरिया है ना उसका percentage कितना होंगे तो वो आपने यहां पे क्या करना ही लिखना है तो percentage अगर हम देखेंगे तो उसका जो total हमने blue area को shade किया था वो कितना था तो वो था आपके पास एक दो 15 को अगर आप निकालेंगे तो 85 होंगे हमने क्या किया है बिलू कलर कर दिया है तो 85 अगर इस हेंड्रेट में से 85 हो तो वो कितना percentage बनेंगे तो यकिन आप जानते ही है हंड्रेट 85 और हेंड्रेट है यह पूरा तो इसके लिए आप नीचे अगर हेंड्रेट हो तो आप इसके लिए लिख सकते हैं 85 पर सन समझ गए तो यह था हमारा क्यूशन नंबर थ्री अगला है क्यूशन नंबर फोर यहां पर आपको नज़र आ रहे हैं कि एक फिगर दिया हुआ है तो इसमें से आप देख सकते हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ को बिले कर दिया हुआ है और बाकि तेन को वाइट ठीक तो बाकि इसको आपने एची तरह से समझना है इसके बात आपके पास जो स्टेटमेंट है वह है दाफिगर शोन है इस बीन डिवाइड इंटो टेन एकॉल पार्स तो टेन एकॉल पार्स में उन्होंने डिवाइड किया हुआ है ठीक एक पार्ट में अ अद्व एक तरह सकते हैं रिवाइड किया हुआ है तो शार शीय डिट एडिया ठीक यह आप ने लिखना है इसके बात है fraction में आपने लिखना है इसको वर्ट fraction आप ता figure तो यहां पे 7 कितना है और out of कितना है यहां पे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10 है ना तो आपने यहां पे 10 लिखना है इसमें आप देख सकते हैं 10 boxes बनाया हुआ है तो यकिनां इसमें आपने क्या करना है 7 आवर 10 करके लिखना है तो यह आजाएगा आपके fraction में तो fraction पहले लिखिएगा इसको इसके बाद इस नमबर को लिखिएगा अगला है what percentage आप दर फिगर इस यहां पे fraction में हमने पहले भी सिखा था कि percentage के रहे क्या होना चाहिए तो percentage के रहे निच्चे आपको हेंडर्ट आणा चाहिए तो पर संते uls के रहें आप में क्या करना है निच्चे हेंडर्ट लेकर आना है तो यह मेमम स्य आपके लिखिपिर हासी होdzie मिरेंगे अगर direct 10 रखेंगे तो परसंटेश का पता नहीं होगा नहीं चलेगी ठीक तो जब आपने multiply by 10 किया है तो उपर भी multiply by 10 करना होगा तो यह आएंगे निची 100 आ चुके हैं इसका मतलब उपर वारा नंबर क्या है हमारा परसंटेश है समझ गए इसके बाद किशन नमर फाइफ है इना यूनिवरसिटी एक यूनिवरसिटी में 220 आफ थोजन स्टूजेंट है उस साइंस सब्जेक अब साइंस सब्जेक में कितना आप तो जन है यह आपने याद रखना है was one thousand है hundred नहीं है थैक अब स्वाल है फ्रेक्शन स्टूडेंट है उस सेलेक्टिव साइंस सब्जेक्ट अब आपने क्या करना है फ्रेक्षिन में लिखना है इस नंबर को तो फ्रेक्षिन में लिखने है तो चैंचल कर देंगे फिर यह टू का डिवजबल है तो दो ग्यारां माइस दो पचास सो इसके बाद आपदे सकते हैं वाकिय नहीं होंगे कि तो ग्यारां बटा पचास होंगे फ्रेक्शन में अगला है इसके लिए oup, ए है – यह बी है आपके पास, हउ मनी पर हेंड्रिट है उस साइंस सब्जेक तो पर हेंड्रिट के लिए नीचे हेंड्रिट आना चाहिए था थोजन नहीं आना चाहिए थैक तो नीचे अगर थोजन हो तो इसको हमें क्या करना है हेंड्रिट बना देना है तो 100 अगर बनाएंगे तो यहाँ पे पहले हमने किया था यहाँ एक केंसिल करेंगे तो 100 आ रहे हैं इसका मतलब क्या है पर 100 में 22 है आपके पास पर 100 समझ गए तो यह पर 100 आप लिखेगा इसके बास सी है उवर परसंटेज आप दा स्टूडेंट है उस साइस सब्जेक अब परसंटेज तो हमने सिखा नीचे हिन्डेट आना चाहिए था तो नीचे हिन्डेट हम ला चुके हैं यहाँ पे सी के लिए तो परसंटेज कितना होंगे बाइस परसंट होंगे जो कि हमने पहले किया था तो उपर आए हैं बाइस तो यह होंगे बाइस परसंटेज क्या है साइस सब्जेक के स्टूडेंट है ठेक तो स्टूडेंट आप साइस सब्जेक लिखेगा यहाँ पे तो मुझे उमीद है आपको यह अगर रहे हैं तो लाइक कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा इसके रावा बाकिव एडियो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिट जाएंगे आप वहां किलिक करके वो भी देख सकते हैं तो उस वकत तक के रहे मुझे आपको लिएगा लावाफे जब किऊे किलिक कि लिए हैं वहारत जेगा आपको किया है teenyงापक